नमस्कार दोस्तों, welcome to Kairos UPSC, right time at the right moment. So let's go. हम शुरुआत करते हैं आज के हमारे UPSC के पहले MCQ की। उसके पहले बता दें कि हमारे सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे YouTube के Kairos UPSC channel पे और PDF मिलती रहेगी आपको Telegram channel पे। अगर आपको कुछ और सजेशन है या फिर आपका कोई और क्वेरी है तो आप हमें ईमेल के थ्रू भेज सकते हैं। चलिए, सबसे पहला MCQ आपके सामने है, consider the following statement regarding national green hydrogen mission. चलिए, नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन अभी चर्चा में बना हुआ है। किस लिए बना हुआ है? क्योंकि अभी ऐसा कहा जा रहा है कि अगर इंडिया ने अपना हाइड्रोजन मिशन का जो प्लानिंग है या मिशन अगर उन्होंने पूरा कंप्लीट नहीं किया, मतलब कि मिशन आपका अगर इम्पॉसिबल हो चुका हो, तो इंडिया में पॉल्यूशन का जो लेवल है, यह पॉल्यूशन का लेवल कुछ ज़्यादा ही बढ़ जाएगा। ठीक है, तो इसी के रिगार्डिंग अभी न्यूज़ चल रही थी, तो आपको बताना है 3 सेंटेंस और उन 3 में से how many sentences are correct. चलिए, पहला, it is a scheme jointly developed and implemented by the Union Ministry of Science and Tech and Ministry of Power. क्या हाइड्रोजन मिशन जो है यह इन दो मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है? नहीं। क्यों नहीं आता है? क्योंकि यह आता है MNRE, मतलब ministry of new and renewable energy. तो पहला सेंटेंस हमारा गलत है। दूसरा, it aims to manufacture 50 million tons in green hydrogen by 2030। क्या भैया हमारा प्लानिंग 50 मिलियन का है? देखिए, ऐसा फैक्चुअल क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा तो आपको याद रखना है कि इंडिया में कौन सा मिशन जो है उस मिशन में कौन सा टारगेट है और वह टारगेट की जो डेट है, जो साल है, वह कौन सी है। जैसे कि आपको पता होगा कि इंडिया ने 5 पेज लेके रखा हुआ है कि हम पॉल्यूशन के लिए 2070 तक नेट जीरो रखेंगे, मतलब 2070 तक हम नेट जीरो करेंगे। उसके अलावा भी हमारा कोई है, जैसे कि 500 गीगावाट प्लान करेंगे हम, हमारा जो 45% है उसको बढ़ा के 50% तक लेके जाएंगे। और ऐसे 5 जो थे, तो यह पांचों के पांचों आपको याद होने चाहिए। ठीक है, चलिए कौन कौन से थे? तो 2070 तक आपका नेट जीरो करना है। 500 गीगावाट हमें क्या करना है? 500 गीगावाट हमें न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी से जनरेट करना है। जो 2005 का लेवल है उस लेवल से हमें 45% तक क्या करना है? पॉल्यूशन कम करना है। हमारी टोटल जो एनर्जी है उस एनर्जी में हमें 50% प्लस नॉन कोल एनर्जी हमें जनरेट करना है। ठीक है, मतलब नॉन ट्रेडिशनल के थ्रू हमें 50% एनर्जी हमारी प्रोड्यूस होनी चाहिए। और एक और है, चलिए आप लोग देख लीजिएगा। तो दूसरा सेंटेंस भी हमारा गलत है क्योंकि यहाँ पे 50 नहीं आएगा, यहाँ पे कितना आता है? सिर्फ 5 मिलियन आएगा। ठीक है, तीसरा sentence, green hydrogen is hydrogen produce without resulting in polluting fossil fuel emission. तो यह बात कैसी है? बिल्कुल सही है। क्यों सही है?
क्योंकि जो हमारा हाइड्रोजन होता है उस हाइड्रोजन को बनाने के लिए हमको क्या चाहिए, इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, और वह इलेक्ट्रिसिटी कहाँ से आती है उसी के बेस पे हम उस हाइड्रोजन का नाम देते हैं। जैसे कि हो गया आपका brown hydrogen, grey hydrogen etcetera. ठीक है, तो जो ग्रीन हाइड्रोजन होता है उसमें हम जो भी एनर्जी यूज़ करते हैं वह एनर्जी आपका कोई और पॉल्यूशन नहीं प्रोवाइड करवाती है। जैसे कि हो गया आपका कैसा, आपका हो गया सोलर एनर्जी। ठीक है, अगर आप सोलर एनर्जी या विंड एनर्जी के थ्रू क्या करेंगे, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करेंगे और उस इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ हाइड्रोजन के लिए करेंगे तो वह हाइड्रोजन जो होगा उसको ग्रीन हाइड्रोजन कहा जाएगा। तो यहाँ पे तीसरा सेंटेंस हमारा सही है। हमें क्या पूछा है, how many are correct, तो हमारा सबसे पहला आंसर आएगा option A, only one is correct. देखिए अभी क्या हुआ है, इंडियाज ग्रीन हाइड्रोजन मूव में worsen pollution if steps are not in place. मतलब कि हमारा जो ग्रीन हाइड्रोजन है वो अगर सही से नहीं जाएगा तो हमारा पॉल्यूशन काफ़ी बढ़ जाएगा। चलिए, कहाँ कौन सी मिनिस्ट्री है, ministry of new and renewable. कितना टारगेट है, 5 मिलियन, कब तक है, 2030 तक है। ठीक है, चलिए चलते हैं आगे। Which one of the following mentioned port cannot be a part of proposed India Middle East Europe corridor? देखिए अभी एक स्टेटमेंट आई है, किनकी वजह से आई है, जो बिडेन की वजह से, जो कि कौन है, यूएसए के प्रेसिडेंट है। उन्होंने क्या कहा है, उन्होंने कहा है कि जो IMEC है, मतलब कि India Middle East Europe corridor जो है, उनकी वजह से गाज़ा में, मतलब गाज़ा में जो अभी इसराइल के साथ जो हमला हो रहा है, तो गाज़ा के हमास ने उसी के चिढ़ते हुए इसराइल के ऊपर हमला किया है, ऐसा एक स्टेटमेंट आया है। तो इसी की वजह से फिर से IMEC news में बना हुआ है। तो आपको बताना है इस कॉरिडोर में कौन सा पोर्ट जो है वो भाग नहीं ले रहा है, Kandla port, Jebel Ali port, Duqm port या पिरासियस पोर्ट। तो यहाँ पे पहला सही है, जेबल अली पोर्ट वो भी सही है, दुक्कम पोर्ट नहीं है, और जो लास्ट वाला है हमारा पिरायस पोर्ट ये भी सही है। तो सही आंसर आ जाएगा हमारा ऑप्शन सी। देखिए अगर हम देखने जाए कि इंडिया मिडल ईस्ट कॉरिडोर जो है ये India Middle East Europe corridor जो है यह इंडिया से होके हुए सबसे पहले जाएगा यूएई के जेबल अली में, ठीक है। वहाँ के बाद जाएगा यूएई में अल गुआफाइत में, वहाँ से जाएगा सऊदी अरेबिया, सऊदी अरेबिया से होते हुए वो सीधा आएगा इसराइल के हैफा में, और वहाँ से जाएगा ग्रीस के पिरायस पोर्ट के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पे आपका सी रूट भी है, यहाँ पे आपका रेल रूट भी है, और कुछ जगह पे आपका रोड रूट भी होगा, ठीक है। तो आपको इतना याद रखना है। चलिए नेक्स्ट एमसीक्यू देखते हैं। Which one of the following disease is primarily caused by lead pollution. चलिए लीड का पॉल्यूशन की वजह से या इनमें से कौन सा आपको डिसीज होगा? Itai itai, blackfoot disease, plumbism या फिर सैचुरनिज्म होगा, या फिर ब्लू बेबी सिंड्रोम होगा। तो अभी एक रिपोर्ट आई है, उस रिपोर्ट में कहा है कि जो हम घरों में दीवारों में जो पेंट करवाते हैं उन पेंट में क्या होता है, लीड होता है। और अगर यह लीड अपनी परमिशन लिमिट जो है उससे ज़्यादा होगा, उससे अगर क्या होगा एक्सेस में होगा, तो उसकी वजह से क्या होगा, वो एटमॉस्फेयर के थ्रू हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम में चला जाएगा और उसकी वजह से हमें क्या हो सकता है, हमें हो सकता है कैंसर। ठीक है, तो इसी के लिए अभी लीड पॉल्यूशन करंट में बना हुआ है। आपको पता होगा कि यह कहा जाएगा ऑप्शन सी को कि लीड पॉल्यूशन जो है उनकी वजह से होता है प्लम्बिज्म या फिर क्या कह सकते हैं हम, सैचुरनिज्म। चलिए अब बाकी के तीन आपको पता है क्या, चलिए बताइए। इटा इटाई किसके होता है, ब्लैक फुट किससे होता है और ब्लू बेबी सिंड्रोम किससे होता है। क्या करना है, वीडियो को पॉज कीजिए, सोचिए क्या आपको पता है क्या। अगर नहीं पता है तो थोड़ा पढ़ लीजिए। ठीक है, मैं तो आंसर यहाँ पे बता देता हूँ कि जैसे कि आपका ईटा इटाई हो गया, यह केडीएम की वजह से होता है। किनकी वजह से? केडीएम की वजह से। ब्लैकफुट जो है, ब्लैकफुट होता है आपका आर्सेनिक की वजह से। किसकी वजह से? आर्सेनिक की वजह से। और ब्लू बेबी तो सबको पता होगा किसकी वजह से होता है, नाइट्रेट की वजह से होता है। चलिए, लेकिन आपको सही में आता है क्या? आप यहाँ पे इस चैनल के थ्रू आते हो, एमसीक्यू के थ्रू, क्या करने के लिए? प्रैक्टिस करने के लिए। ठीक है, हम यहाँ पे आपको कोई एक्स्ट्रा नॉलेज नहीं दे रहे, हम आपको दे रहे हैं एमसीक्यू की प्रैक्टिस कि भैया आप कहीं से भी current affairs पढ़ रहे हो तो यहाँ पे हमारी चैनल में आके एक बार आप अपना नॉलेज जो है यह चेक कर लो। ठीक है, अगर सही से नहीं जा रहा है तो आप अपना पढ़ने का तरीका, अपने current affairs पढ़ने का तरीका, उसका रिसोर्सेज जो है उनको चेंज कीजिए। ठीक है, देखिए अभी काफ़ी बहुत कम टाइम बचा है UPSC सीएससी में, उनकी पीटी में। ठीक है, तो जितना हो सके उतना देरी नहीं करनी है, उतना जल्दी करना है और हमें मेहनत करना शुरू करना है। चलिए क्या हुआ है, तो 90% of paint samples tested contain lead above permissible limit in India. यह क्या आया है, एक स्टडी आया है और उनकी वजह से हमें काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होता है, जैसे कि सिम्टम्स में include abdominal pain, constipation, headache, irritability, memory problem, infertility, tingling in the hand and feet, ऐसे बहुत सारे इश्यू हमें लीड की वजह से होते हैं। तो हमें क्या करना है, लीड जो है उस लीड को कंट्रोल में रखना है। चलिए चलते हैं आगे। Consider the following statement regarding Arctic Council. भैया आर्कटिक काउंसिल फिर से करंट में बना हुआ है। यूएस बोल रहा है कि भैया हम यहाँ पे हमारा क्या ओपन करेंगे, एक ऑफिस ओपन करेंगे। तो हमें पता होना चाहिए कि आर्कटिक काउंसिल क्या है, कहाँ पे है, कैसा है। पहला, the council is intergovernmental body of 8 circumpolar countries, सही है क्या? दूसरा, it has no permanent secretariat, ये बात सही है क्या? और तीसरा, India has an observer status in the council. अब अगर आप थोड़ा बहुत अच्छे से पढ़ाई किए होते हो तो आप कहीं के भी पूरी दुनिया में कोई भी बॉडी के बारे में देखते हो तो वहाँ पे आपको एक चीज़ देखना है कि क्या वहाँ पे इंडिया पार्टिसिपेट कर रहा है, क्या इंडिया वहाँ पे एज अ मेंबर स्टेट है या फिर ऑब्जर्वर स्टेट है। तो यहाँ पे आपको पता होगा कि आर्कटिक काउंसिल में इंडिया कैसा है, ऑब्जर्वर स्टेट है, क्योंकि वहाँ पे जो मान लीजिए ये हमारा आर्कटिक काउंसिल हो गया, तो उसके अगल बगल में जो बॉर्डर शेयरिंग कंट्रीज है उस बॉर्डर शेयरिंग कंट्रीज को ही क्या कहते हैं, वहाँ की मेंबरशिप मिल सकती है। तो इंडिया तो वहाँ पे मेंबर नहीं बन पाएगा क्योंकि वहाँ पे इंडिया का बॉर्डर नहीं टच होता है, लेकिन इंडिया ऑब्जर्वर स्टेटस तो ले सकता है और वही इंडिया ने लेके रखा है। तो तीसरा सेंटेंस सही है। पहला सेंटेंस भी सही है कि यह एक इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है जो कि 8 कंट्रीज के साथ शेयर होती है और it has no permanent secretariat. नहीं भैया, ऐसा नहीं है, उनका एक सेक्रेटेरिएट परमानेंट है। ठीक है, देखिए अगर आपको कोई पूछे कि भैया G20 का कोई परमानेंट सेक्रेटेरिएट नहीं है तो ये बात कैसी होगी, सही होगी, लेकिन यहाँ पे दूसरा सेंटेंस गलत होगा। ठीक है, हमें क्या पूछा है, करेक्ट पूछा है। चलिए अब करेक्ट के नाम पे देखने जाए तो ऑप्शन बी जो है यह हमारा सही आंसर होगा। क्यों होगा सही आंसर? क्योंकि जो आर्कटिक काउंसिल है जिनको बनाया गया था ओटावा डिक्लेरेशन के बाद 1996 में, उनका जो काउंसिल या फिर सेक्रेटेरिएट हम देखें तो यह आएगा ट्रॉम्समो नॉर्वे में। ठीक है, और इंडिया को ऑब्जर्वर स्टेटस मिला है 2021 में, तो आपको यह बात पता होनी चाहिए। चलिए next MCQ, Consider the following statement regarding India tax base as per the latest report of Central Board of Direct Tax, यानी कि CBDT का एक लेटेस्ट रिपोर्ट आया है, उनके बेस पे आपको दो सेंटेंस दिए हैं। पहला, India tax base has widened. Widen मतलब क्या हुआ, बढ़ गया। ठीक है, ये इतना एरिया था, अगर मैं इसको बोलूँ कि इनको वाइड कीजिए, ठीक है, तो यहाँ से एरिया बढ़ के ज़्यादा हो जाएगा। Sharply since to 2013 to 14 with individual moving up the income ladder and the proportion of super rich taxpayers income declining. अब यह बात आपको ऐसा कह रहा है कि भैया 2013-14 के बाद इंडिया में जो मिडिल क्लास की इनकम है वो मिडिल क्लास की इनकम कैसी हुई है, बढ़ी हुई है, और उनकी इनकम बढ़ने के साथ साथ जो हमारा टैक्स का जो हमारा पोर्ट है, ठीक है, या फिर हमारा टैक्स का जो पूल है, उनमें हमारे जो सुपर रिच है उनका शेयर जो है यह कम हो गया है। तो यह बात कैसी है, बिल्कुल सही है। दूसरा, the overall number of income tax returns filed by individual has risen from 30.6 crore to 60.3 crore through assessment Financial year 2014 to FY 2022। अब ये बात आप सोच के समझ सकते हो, इतना भी कोई ज़्यादा लॉजिक नहीं लगाना है। क्या इंडिया में इतने लोग अगर इनकम टैक्स पे करते होंगे या फिर अपनी फाइल भी रिटर्न करते होंगे तो इंडिया कब का कहाँ पहुँच चुका होता, समझ रहे हो। लेकिन ये जो डिजिट है, यह डिजिट कैसी है, 10 टाइम्स है। इसका मतलब क्या हुआ कि इंडिया में 3.6 करोड़ लोग ही पहले क्या करते थे, असेसमेंट करवाते थे, ठीक है, अपना फाइल रिटर्न करवाते थे, और अब यह बढ़ के हो गया है 6.3 के आसपास। तो यहाँ पे हमारा दूसरा सेंटेंस गलत है, सिर्फ पहला सही है, हमें सही ही पूछा है, तो ऑप्शन ए जो है हमारा सही आंसर होगा। देखिए क्या हुआ है कि जो CBDT ने रिपोर्ट दिया है उनमें उन्होंने बताया है कि भैया पहले 3.36 करोड़ लोग हमारे यहाँ पे रिटर्न फाइल करते थे और अब कितने कर रहे हैं, 6.37। अब आप समझ लीजिए कि देश में हमारे कितने लोग हैं, 140 करोड़ लोग हैं, और उनमें से इनकम टैक्स पे नहीं कर रहे हैं अभी, तो क्या कर रहे हैं, ये सिर्फ फाइल रिटर्न कर रहे हैं। और जो फाइल रिटर्न करते हैं उनमें भी नील फाइल रिटर्न करने वाले बहुत ज़्यादा लोग हैं, ठीक है। तो इसकी वजह से इंडिया में डेवलपमेंट कम आता है, ऐसा आप एक मेंस के पॉइंट में लिख सकते हो, ठीक है। चलिए चलते हैं आगे। Consider the following statement regarding Vishwa Bharati University. आपको सबको पता है इस क्वेश्चन का कंटेक्स्ट क्या होगा, क्या हुआ है, तो कि अभी मिला है विश्व भारती यूनिवर्सिटी को क्या, यूनेस्को साइट का दर्जा। लेकिन उसी की वजह से अभी कुछ सेरेमनी वगैरह चल रहा था तो उनमें यह न्यूज़ में बना हुआ है। हमारे लिए कंटेक्स्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। पहला sentence, it is one of India's major central government funded autonomous university located in Santiniketan, West Bengal. कहाँ पे आया है? शांतिनिकेतन वेस्ट बंगाल में, बिल्कुल सेंट्रल गवर्नमेंट फंडिंग करती है और ऑटोनॉमस है, तो ये बात भी सही है। दूसरा, the university was established in 1921 by Nobel Prize laureate Rabindranath Tagore. क्या हमारे रविंद्रनाथ टैगोर जो है उन्होंने उनको एस्टेब्लिश किया था, तो ये बात भी सही है। तीसरा, its first vice chancellor was Rabindranath Tagore. नहीं भैया, ये बात याद रखनी है कि उनके फर्स्ट वीसी जो है, वाइस चांसलर यानी वीसी, यह वीसी फर्स्ट हमारे रविंद्रनाथ टैगोर नहीं थे। तो कौन थे, कौन थे, कौन थे? यह थे उनका सन, जिनको क्या नाम से पुकारा जाता है, राथिंद्रनाथ। ठीक है, तो तीसरा सेंटेंस हमारा गलत है, पहला दूसरा सही है, हमें पूछा है सही, तो हमारा आंसर आएगा option C, 1 and 2 only. देखिए क्या हुआ है, ये जो अभी हमारे रविंद्रनाथ टैगोर जी के नाम के ऊपर यूनेस्को का प्लेक दिया हुआ है, तो अभी बंगाल के चीफ ममता बनर्जी जी क्या हुआ था, उन्होंने Thursday slams authority for not inscribing the name of Tagore in plaque commemorating. अभी एक number of plaque name plate अभी यहाँ पे इनोग्रेट करने चाह रहे थे, तो उनमें हमारे टैगोर जी का नाम नहीं था, तो उनकी वजह से अथॉरिटी को थोड़ा बहुत हमारे सीएम ने डांटा हुआ। चलिए फिर से बता रहा हूँ, हमारे लिए कंटेक्स्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, हमारे लिए इंपॉर्टेंट है हमारा फैक्चुअल डिटेल्स। तो यह हमारे एस्टेब्लिश किया गया था नोबल लिटरेचर रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा, कहाँ पे? शांति निकेतन वेस्ट बंगाल में। और जो फर्स्ट वीसी थे वह थे राथिंदर नाथ, जो कि कौन थे? सन ऑफ रविंद्रनाथ टैगोर। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आपको पूछ रहा है, which one of the following is not a provisions of model code of conduct in Indian election. सबको पता है भैया मौसम कौन सा आने वाला है, इलेक्शन का। ठीक है, तो आपको इनमें से बताना है मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का कौन सा एक प्रोविजंस नहीं है। पहला, minister should avoid making any promise about new schemes और प्रोजेक्ट और making any announcement that may influence voter. ये बात बिल्कुल सही है कि एक मिनिस्टर ऐसी कोई घोषणा नहीं कर सकता। दूसरा, political parties and candidate should not use government resources for electioneering purposes. भैया इसी की वजह से तो हमारे इंदिरा गांधी जी का जो सीट थी वो चली गई थी, और चली जाने के बाद हमने यानी कि हमारे देश ने 1975 में क्या देखा था, इमरजेंसी देखा था। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा दूसरा भी सही है। तीसरा, political parties and candidate should not appeal to caste और रिलीजियस सेंटिमेंट्स in their campaign. ये बात भी है भैया, हमें कास्ट और रिलीजन को बीच में नहीं लाना है। ये कहाँ पे लिखा है, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट में। लास्ट वाला देख लेते हैं, political parties and candidate should not release their manifesto after the announcement of the election schedule. नहीं, ऐसा कोई हमारे यहाँ पे नहीं लिखा है। आप भी देखोगे कि भैया पार्टियाँ इलेक्शन के बाद ही बोलती है कि हम अगर सत्ता में आएंगे तो ये देंगे, वो देंगे, ठीक ढिकड़ा देंगे, फलाना देंगे। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा तीसरा जो है, हमारा जो चौथा जो ऑप्शन है यह गलत है और यही हमारा आंसर हो जाएगा। So option D is the right answer. और अभी क्या हुआ है, तो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट जो है यह अभी तेलंगाना में शुरू हो गया है। चलिए आपको बताना है कि जो हमारा मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट, या फिर आप ऐसा एक काम कीजिए, आप बताइए अभी कौन से 5 स्टेट जो है वहाँ पे इलेक्शन आने वाला है, आप उनके नाम बता दीजिए। और अगर आप उन स्टेट में से आते हो तो वहाँ की विधानसभा की सीट, लेजिस्लेटिव असेंबली की जो सीट है उनके नंबर्स भी बताएं। ठीक है, चलिए तो ये थे हमारे आज के MCQ। मिलते हैं आने वाले वीडियो में। Thank you.